हेलो फ्रेंड, आपका अपने चैनल Learn stitching में स्वागत है। आज हम ब्लाउज का डिजाइन बनाने जा रहे हैं। इसके लिए देखिए हमने मोड़े को काट लिया है। शोल्डर हमारी पाँच इंच है, लंबाई हमारी चौदह इंच है, चौड़ाई हमारी साढ़े नौ इंच है और पाँच इंच पर हमने मोड़े का निशान लगाकर काटा है। अब हम ऊपर से दो इंच गले के लिए लेंगे, तो दो इंच पर हमने निशान लगा लिया है। अब यहाँ पर नीचे नौ इंच लेंगे। गले की डीपनेस हम नौ इंच रखेंगे, तो नौ इंच पर हमने निशान लगा लिया है और यहाँ पर से हम बॉक्स बना लेंगे। इस तरह से हम राउंड गले का शेप देंगे और इसे हम काट लेंगे। तो देखिए हमने इसे काट लिया है और इस गले के कटिंग पर हम इस तरह का पैटर्न बनाएंगे और इसे भी हम काट लेंगे। इसे हम पेस्ट्री पेपर पर काटेंगे। तो यहाँ पर पहले हम पेस्ट्री पेपर को डबल फोल्ड किए हैं और इस पैटर्न को अच्छी तरह से रखते हुए पहले हम आगे से सेम निशान लगाएंगे और पीछे से हम हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए काटेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से काट लिया है। ये हमारा कुछ इस तरह से बनेगा। यहाँ पर हम ब्लाउज के कपड़े को अच्छी तरह से फैला लेंगे। पहले अच्छी तरह से फैलाते हुए ऊपर अस्तर के कपड़े को फैला लेंगे। इस तरह से देखिए ब्लाउज के ऊपर हम अस्तर के कपड़े को फैला लेंगे और हर जगह हमने पिन अटैच कर लिया है। और अब हम ऊपर से गले की सिलाई लगाएंगे। पूरे गले पर इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे और अब हम बीच के कपड़े को काट कर निकाल लेंगे। हल्का हल्का कट लगा लेंगे। पूरे गले पर हमने हल्का हल्का कट लगा लिया है और इसे देखिए हम इस तरह से पलटते हुए ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। और फ्रेंड, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं या फिर जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। तो देखिए यहाँ पर हम अस्तर और कपड़े को अच्छी तरह से रखते हुए पूरे ब्लाउज पर सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह से देखिए हमने पूरे ब्लाउज पर सिलाई लगा लिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को हम काट कर निकाल लेंगे और देखिए हमारा इस तरह से बन गया, तैयार हो गया। यहाँ पर हमने जो पेस्ट्री पेपर का पैटर्न काटा था उसे आयरन से हमने एक कपड़े पर चिपका लिया है और इसे हम काट कर अलग कर लिए हैं। अब हम इसे गोल्डन कलर के कपड़े पर रखते हुए हम आगे से सिलाई लगा देंगे। आगे की तरफ से हम इस तरह से देखिए सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने सिलाई लगा लिया है दोनों को और इसे काट कर अलग कर लेते हैं। और देखिए इसे इस तरह से हम पलटते हुए सिलाई लगाएंगे। इस तरह से पलटते हुए हम सिलाई लगा लेंगे।
तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा लिया है। इसके चारों तरफ भी सिलाई लगा दिए हैं। इसी तरह हम दूसरे पीस को भी बना लिए हैं और यहाँ पर एक लेस लिए हैं और इसे हम आगे साइड इसे अटैच कर लेंगे। इस तरह से देखिए हम लेस को लगा लेंगे। इसी तरह से हम दूसरे पीस पर भी लगा लेंगे। तो देखिए हमने दूसरे पीस पर भी लगा लिया है इस तरह से। और यहाँ पर हम ब्लाउज का पहले बीच सेंटर करेंगे और निशान लगा लेंगे। इस तरह से देखिए हमने ब्लाउज का बीच सेंटर किया है और निशान लगा लिए हैं। और इसे देखिए हम इस तरह से रखते हुए अच्छी तरह से हम इस तरह से रखते हुए पिन अटैच कर लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हम दूसरे पीस को भी इस तरह से हम रख लेंगे और पिन अटैच कर लेंगे। इस तरह से देखिए हमने पिन अटैच कर लिया है और अब हम सिलाई लगाएंगे। इस तरह से रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने पूरे ब्लाउज के पैटर्न को सिलाई लगाकर अटैच कर लिया है। यहाँ पर एक कपड़ा लिए हैं, ये करीब तीन इंच चौड़ा और चार इंच लंबा है। इसे हम इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमने सिलाई लगा लिया है और इसे हम इस तरह से घुमाते हुए पलट लेंगे, अच्छी तरह से पलट लेंगे यहाँ पर हम। इसके बाद हम एक सुई धागा लिए हैं और इसे देखिए इस तरह से हम अटैच करेंगे। सुई धागा से हम अच्छी तरह से चून बैठाते हुए यहाँ पर एक मोती भी अटैच कर लिए हैं और अब हम इसे काट लेंगे। इसे देखिए इस तरह से बीच में रखते हुए इसे हम अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे अटैच कर लिया है और यहाँ पर नीचे का दोनों प्लेट डाल लेंगे। इस तरह से देखिए दोनों तरफ का प्लेट डाल लिए हैं। यहाँ पर हम एक लेस लिए हैं और इसे हम पूरे गले पर लगा लेंगे। इस तरह से देखिए हम पूरे गले पर लगा लेंगे। और यहाँ पर एक इंच का पट्टी लिए हैं और इसे नीचे साइड में सिलते हुए पाइपिंग बना देंगे। इस तरह से मोड़ते हुए पाइपिंग बना लिए हैं। तो देखिए ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा।